Wish you a very good morning. Dear students, today we are going to discuss a very important and very small topic for class 9th and 10th. Class 9th और 10th के ग्रामर के क्वेश्चन में punctuation से रिलेटेड एक क्वेश्चन अवश्य पूछा जाता है, कई बार फॉर टू मार्क्स और कई बार फॉर थ्री मार्क्स। हम ये दो और तीन मार्क्स के क्वेश्चन में पूरे मार्क्स ले सकते हैं। यदि आप इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे तो आप इस क्वेश्चन में फुल मार्क्स ले पाएंगे, ऐसा मेरा दावा है। आइए अब हम बात करते हैं कि punctuation होता क्या है। What do you mean by punctuation? आप सभी ने punctuation, punctuation मार्क्स के बारे में अवश्य सुना होगा, चाहे वो कोई भी लैंग्वेज हो, हिंदी हो, इंग्लिश हो, संस्कृत हो या कोई और हो। जैसा कि आप जानते हैं, किसी भी भाषा को सीखने के लिए चार मुख्य कौशल होते हैं। फोर बेसिक स्किल्स होती हैं जो होती हैं लर्निंग, स्पीकिंग, रीडिंग, राइटिंग। किसी भी भाषा में इन चारों स्किल्स से परे कुछ भी नहीं है। आप ये चारों स्किल सीख सकते हैं किसी भी भाषा में। उसके लिए punctuation सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आप इस वीडियो को देखने के पश्चात punctuation मार्क्स को आइडेंटिफाई कर पाएंगे या नाम बोलने पर आप उस मार्क को लिख पाएंगे। सेकंड डिफरेंस, आप विभिन्न punctuation मार्क्स में अंतर कर पाएंगे, उनके प्रयोग में अंतर कर पाएंगे। यूसेज ऑफ punctuation मार्क्स, आप उनको अपनी रीडिंग और अपनी राइटिंग, अपनी स्पीकिंग स्किल में उसका यूसेज कर पाएंगे। और आप अपनी किसी भी लैंग्वेज की फोर बेसिक स्किल्स को सीखने में भी उसका प्रयोग अवश्य कर पाएंगे। ये हमारे लर्निंग आउटकम्स हैं और इसके अलावा आप परीक्षा में फुल मार्क्स प्राप्त कर पाएंगे। आइए अब हम जानते हैं punctuation मार्क्स क्या होते हैं। आपने कभी गाड़ी, किसी गाड़ी के ब्रेक्स फेल होते हुए देखा है? या क्या आपने कोई ऐसी साइकिल जो बिना ब्रेक की है चलाई है?
अवश्य चलाई होगी और किसी गाड़ी के ब्रेक फेल होते हुए भी देखे होंगे। क्या होता है जब किसी साइकिल, मोटरसाइकिल, स्कूटर या किसी गाड़ी में ब्रेक्स नहीं होते, वो हमारे कंट्रोल से बाहर हो जाती है, नियंत्रण से बाहर हो जाती है और किसी के वश की बात नहीं रहती। कुछ समझ नहीं आता कि हम क्या करें क्या ना करें, उससे दुर्घटना भी हो सकती है। ठीक उसी प्रकार से किसी भी लैंग्वेज में ये punctuation मार्क्स वो ब्रेक्स का काम करते हैं। जिस प्रकार से बिना ब्रेक्स के हम गाड़ी को ड्राइव नहीं कर सकते, ठीक उसी प्रकार से बिना punctuation मार्क्स के हम किसी भी लैंग्वेज को ना सीख सकते ना सिखा पाते। इसलिए punctuation मार्क्स का महत्व किसी भी लैंग्वेज में बहुत अधिक है। आइए हम उन बिना ब्रेक की गाड़ी को, उस लैंग्वेज को विदाउट punctuation मार्क्स एक बार जरा देख भी लें कि उससे होता क्या है। मैंने यहां बोर्ड पर कुछ सेंटेंसेस लिखे हैं, आइए उन सेंटेंसेस को हम पढ़ते हैं without breaks, without stops. First sentence is, why are you going to marry, when are you going to marry Neelu, when are you going to marry Neelu. एक बिना ब्रेक की गाड़ी है, लगातार चलती जा रही है, without any pause, without any stop. इसका क्या मीनिंग है? इस, इन सेंटेंसेस से आपको समझ आएगा कि punctuation मार्क्स की आवश्यकता क्या है, क्यों जरूरत पड़ी। देखिए, when are you going to marry Neelu, इसके क्या, क्या मीनिंग है? हम अगर किसी स्टूडेंट्स को, किन्हीं स्टूडेंट्स को ये सेंटेंस बोलें और उनसे इसका मीनिंग पूछें तो वो कह सकता है, कई मीनिंग हो सकते हैं। वो कह सकता है when are you going to marry Neelu, आप नीलू से विवाह कब कर रहे हैं, या नीलू आप विवाह कब कर रही हैं। Two different meanings. तो यदि कोई punctuation मार्क यहां नहीं होगा तो हमें कुछ भी समझ नहीं आएगा और प्रत्येक व्यक्ति अपने अपने हिसाब से उसका मीनिंग निकालेगा। लेकिन क्या लैंग्वेज इसलिए होती है कि हम कुछ भी बोलें, कुछ भी कम्युनिकेट करने चाहें, करना चाहें और स्टूडेंट कुछ भी समझ जाए? कभी नहीं। What do we want to communicate, वही बात बच्चे को समझनी चाहिए। यही भाषा की परिभाषा भी है। भाषा क्या होती है? जब हम बोलते हैं चाहे लिखते हैं तो हम अपनी बात को दूसरे तक पहुंचा सकें और दूसरे की बात को, दूसरे के मीनिंग को, उसके भाव को समझ सकें। परंतु क्या हम बिना punctuation मार्क्स के उस भाव को समझ सकते हैं या समझा सकते हैं? बिल्कुल नहीं, कदापि नहीं। इसके लिए आवश्यक है punctuation मार्क्स का प्रयोग।
अगर हम यहां punctuation मार्क्स का यूज कर दें, यदि हम समझाना चाहते हैं कि नीलू, पूछना चाहते हैं नीलू आप शादी कब कर रही हैं, तो हमें यहां पर एक कोमा लगाना पड़ेगा और एक स्मॉल पॉज इसको बोलते समय या लिखते समय यहां पर एक छोटा सा स्टॉप लेना पड़ेगा। When are you going to marry Neelu? Neelu आप शादी कब कर रही हैं? अब यहां हम गलत मैसेज, गलत मीनिंग कन्वे नहीं कर पाएंगे। अगर हम यहां कहते हैं, इसके बिना कहते हैं when are you going, when are you going to mean to marry Neelu, आप नीलू से विवाह कब कर रहे हैं? आइए एक और सेंटेंस में हम ये जानने का प्रयास करें कि punctuation मार्क्स का क्या महत्व होता है। We are when, when are we going to eat mama, mummy और mother, when are you going to eat mama. अब इसका क्या मीनिंग है? अगर मैं बच्चों से पूछूं कि एक सेंटेंस लिखा हुआ है या मैं बोल रहा हूं, कुछ एक बेटा या एक बेटी या कुछ बच्चे अपनी मम्मी से कहते हैं या आपस में बात करते हैं, when are we going to eat mama, when are we going to eat mama, when are you going to eat mother. हम अब इसका क्या मीनिंग है? बड़ा ही हास्यास्पद स्थिति हो जाती है। हम मम्मी को कब खाने जा रहे हैं? Do we eat our mother? Never, it is irrelevant. अगर हम यहां कोमा नहीं लगाते तो इसका मीनिंग हम गलत कन्वे कर सकते हैं या रीडर्स और लिसनर्स इसका मीनिंग गलत ले सकते हैं। When are we going to eat mama, mama या मदर, खाना कब मिलेगा, हमें खाना कितने बजे मिलेगा, कब खाएंगे हम खाना। तो different meanings, but when a punctuation mark is used we can convey the exact meaning what we want to. आइए एक थर्ड सेंटेंस पर और गौर फरमाते हैं। The officer said the clerk is a fool. The officer said the clerk is a fool. Punctuation marks के लगाने और ना लगाने से तो फर्क पड़ता ही है, इस बात से भी मीनिंग चेंज हो जाता है कि हम punctuation मार्क्स लगा कहां रहे हैं। मान लीजिए हम यहां लिखते हैं the officer comma said the clerk, इसको हम इन्वर्टेड कोमाज में यहां क्लोज कर दें इस फ्रेज को, the officer subject को, सैड the clerk, और इसको फिर से हम इस प्रकार से लिख दें अब मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि punctuation मार्क्स को लगाने से, उनके पोजीशन को चेंज कर देने से उसके मीनिंग में क्या डिफरेंस हो जाता है। The officer said the clerk is a fool. इसका मतलब क्या है? क्लर्क ने कहा कि वो जो ऑफिसर है वो फूल है, वो मूर्ख है। परंतु यदि हम इन इन्वर्टेड कोमाज को बदल दें और इनकी पोजीशन को चेंज कर दें तो इसका मीनिंग बदल जाएगा। The officer said the clerk is a fool. अब यहां पे एक ही डायरेक्ट स्पीच का सेंटेंस बन जाता है और जिसका अर्थ है ऑफिसर ने कहा, अधिकारी ने कहा कि क्लर्क मूर्ख है। अब कोमाज और इन्वर्टेड कोमाज के स्थान बदलने से कभी क्लर्क मूर्ख बन जाता है तो कभी ऑफिसर। इस प्रकार से विराम चिन्ह और punctuation मार्क्स के प्रयोग करने ना करने या उनके स्थान बदल देने से सेंटेंसेस का मीनिंग बदल जाता है और sentences they run into one another, एक दूसरे में फंस जाते हैं और बिना ब्रेक की गाड़ी की तरह से चलते रहते हैं, कोई कुछ भी मीनिंग निकाले। लैंग्वेज हमारे कंट्रोल में नहीं रहती, इसलिए punctuation मार्क्स बहुत ही आवश्यक हैं। आइए अब हम कुछ punctuation मार्क्स के बारे में जानते हैं कि कौन-कौन से punctuation मार्क्स हैं जिनका प्रयोग हमें इंग्लिश लैंग्वेज में करना होता है। पहला है कैपिटल लेटर्स। कहां-कहां हम यूज करेंगे, हम इनको वन बाय वन डिटेल में डिस्कस करेंगे। Second is full stop is usually used at the end of a sentence. इसे हम पीरियड या डॉट भी कहते हैं। Next is coma. Coma जो किसी भी वर्ड के बाद नीचे की तरफ लगता है। सेमीकोलन किसी सेंटेंस के बीच में लगता है। कोलन एक्सप्लेनेशन के लिए यूज किया जाता है जिसमें दो डॉट्स होते हैं। Next is question mark to ask a question, then mark of exclamation and then dash, ninth hyphen, then brackets और parenthesis, then apostrophe and at last we shall discuss inverted commas.
These are the basic punctuation marks, but only a few of them are in, are in your syllabus. But without knowing all of these punctuation marks, we can't punctuate the given sentences. So we have to discuss these 12 punctuation marks one by one to get full marks in the question of punctuation marks. First letter of first word of a sentence. किसी भी सेंटेंस के पहले शब्द का पहला अक्षर, पहला letter always capital. For example, he is an intelligent boy. He first word है, इसका first letter H always capital. इसके बाद यहां ये फुल स्टॉप का यूज हुआ at the end of the sentence. इसके बाद जब दूसरा सेंटेंस यहां शुरू होगा उसके भी फर्स्ट वर्ड का फर्स्ट लेटर कैपिटल यूज किया जाएगा। Next is proper noun. आप जानते हैं name of a person, place, thing और anything is known as a proper noun, a specific name. चाहे वो सेंटेंस के बिगनिंग में आए, चाहे मिडल में आए, चाहे एंड में आए, ऑलवेज कैपिटल। फर्स्ट लेटर उसका हम हमेशा कैपिटल लिखेंगे। I know Ramesh. Ramesh यहां सेंटेंस के एंड में आता है, बट क्योंकि एक प्रॉपर नाउन है इसलिए आर हम कैपिटल लिखेंगे। He lives in Delhi. Again Delhi is a proper noun, D will be written in capital. Third is words derived from proper nouns. कई बार कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जो प्रॉपर नाउन्स से डेराइव किए होते हैं, कुछ ऐसे एडजेक्टिव्स हो सकते हैं, जैसे इंडिया से इंडियन, इंडियन का आई भी कैपिटल लिखा जाएगा। रसिया से रशियन, इंग्लिश इंग्लैंड से इंग्लिश, फ्रांस से French, like this. Next is titles of publications, lessons, plays, dramas, poems etcetera. आप अपनी बुक में देखिए, आपके बुक के प्रत्येक लेसन का जो टाइटल, जो शीर्षक ऊपर लिखा गया है, उसके की और इंपॉर्टेंट वर्ड्स का फर्स्ट लेटर कैपिटल है। That is not a sentence, वो एक फ्रेज है, टाइटल है। फॉर एग्जाम्पल, आपके नाइन्थ क्लास में एक लेसन है द बॉन्ड ऑफ लव। यहां हम इन छोटे-छोटे वर्ड्स को छोड़कर, जो प्रेपोजिशंस हैं, आर्टिकल्स हैं, उनको छोड़कर बाकी सभी वर्ड्स के फर्स्ट लेटर को कैपिटल लिखते हैं। आप सभी लेसन्स के टाइटल्स पर, सभी पोएम्स के टाइटल्स पर एक बार देखें तो The bond of love. इसी प्रकार से अगर हम किसी बुक के नाम की बात करते हैं, title of a book, Doctor APJ Abdul Kalam's autobiography is The Wings of Fire. The T, W and F capital. Next is religions, countries, languages, write always capital, either they are used in the beginning, in the middle or at the end of the sentence. For example, Hindu, India, Hindi, Sanskrit, etc. Sixth is first letter of first word of each line of a poem. मान लीजिए एक सोनेट है, उसमें 14 लाइंस हैं, तो प्रत्येक लाइन के फर्स्ट वर्ड का फर्स्ट लेटर कैपिटल होगा। आपके सिलेबस में बहुत सारी पोएम्स हैं, आप उन पोएम्स में जाकर देखिए, आप पाएंगे कि प्रत्येक लाइन का फर्स्ट वर्ड का फर्स्ट लेटर कैपिटल लिखा गया है। नेक्स्ट is I. आई एक ऐसा प्रोनाउन है, एक ऐसा पर्सनल फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन है जिसको हम हमेशा कैपिटल लिखेंगे, चाहे वो सेंटेंस के शुरू में हो, चाहे मिडल में हो, चाहे एंड में ही क्यों ना हो। Next is God. God और उसके लिए यूज किए जाने वाले प्रोनाउंस का फर्स्ट लेटर हमेशा कैपिटल लिखेंगे, चाहे उसका प्रयोग कहीं भी हो। Next is names of departments, names of high official ranks, for example the Prime Minister of India, P, M and I capital. Names of departments. Next, special days or ranks, for example Independence Day, Republic Day, हम इनके फर्स्ट लेटर्स को हमेशा कैपिटल लिखेंगे। आप ध्यान रखें कि कहां कहां आपको कैपिटल लिखना है, कहां स्मॉल लिखना है। कई बार बच्चे एक वर्ड के बीच में भी कैपिटल लेटर्स लिख देते हैं, जिससे उस वर्ड की शेप खराब हो जाती है और वो पंक्चुएटेड वर्ड नहीं है। इसलिए कैपिटल लेटर्स के यूज को जानना बहुत ही आवश्यक है। इसको आप प्रैक्टिस से सीख पाएंगे। आप punctuation से रिलेटेड क्वेश्चन में कई बार तो केवल कुछ लेटर्स को कैपिटल करके ही हम उसे ठीक कर पाते हैं। आइए अब हम कुछ नेक्स्ट कैपिटल लेटर्स के अलावा नेक्स्ट punctuation मार्क्स पर चर्चा करें।